CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
भारत के स्टूडेंट अगर फंस गए हैं तो रुकवाने के लिए अगर साहस किया है तो हमारे प्रधानमंत्री मोदी ने किया है।
तो रुकी तो नहीं थी वो, अच्छा चलिए,
रुक गई थी। हमारे स्टूडेंट ले आए बाहर आगे, आगे।
हिंसा क्यों नहीं रुकी फिर?
हाँ,
मणिपुर की हिंसा क्यों नहीं रुकी?
हाथरस की dalit लड़की वाल्मीकि समाज की थी, उसे जला दिया गया। अपर कास्ट के लोगों ने उसकी लाश भी नहीं मिली। उसके बाद माँ बाप भटकते रहे।
बीजार को लेकर किसान इतना परेशान है, हर जगह इतना परेशान है। बताइए आपकी सरकार क्या कर रही है उसके बारे में?
देखिए, सरकार अभी जो भ्रष्टाचार और गुंडा राज को ख़त्म करने के जो कदम उठा रही है वो एक प्रशंसनीय है, वो प्रशंसनीय है, ठीक है। और जो यूपी में जिस प्रकार से गुंडा राज था उसको धीरे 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 ख़त्म किया जा रहा है और भ्रष्टाचार को भी ख़त्म किया जा रहा है।
बीजार
ये बताइए, जहाँ भ्रष्टाचार की बात आती, इलेक्ट्रल बाउंड किसने दिए? प्रेशर में वैक्सीन आपने लगवाई, वैक्सीन से हार्ट अटैक का सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया, माना आपने कितना लिया चंदा बताइए।
अजीत पवार को भाजपा के ही नेताओं ने कहा था भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, ये हैं वो हैं। छगन भुजबल जी के लिए भी कहा, कई लोगों के लिए कहा। अचानक वो इधर से उधर चले जाते हैं तो सारा भ्रष्टाचार कहाँ चला जाता है? उन पर केसेस क्यों हट रहे हैं फिर?
देखिए, जो आप कह रहे हो ना कि भाई इधर के उधर चले जाते हैं, ये तो अपनी अपनी भावनाएं होती हैं। किसी पार्टी में आकर के वो अगर भ्रष्टाचार किया हुआ और अब ईमानदारी से करना चाहता है, अपना आप को सुधारना चाहता है, जिसका स्वागत है। bjp में आ रहे हैं, अगर केजरीवाल ने भ्रष्टाचार किया है तो उसको भुगतना पड़ेगा और उसने भ्रष्टाचार किया है, दिल्ली की जनता को मूर्ख बनाया है, फ्री की लालच दे करके वो सत्ता पे आया है, ये गलत है। ये फ्री में नहीं होना चाहिए।
नहीं, फ्री तो देखिए,
राशन देखो
ये राशन आप फ्री में दे रहे हो, ये जो राशन फ्री में दे रहे हो ये क्या है?
फ्री तो आप भी दे रहे हैं। हम अभी बिसोली के रानेट चौराहा में हैं, जो कि ये लोकसभा बदायूं में आता है। हमारे साथ अभी भाजपा के भी और सपा के भी समर्थक हैं, उनके बीच में अभी हम बातचीत करेंगे, देखते हैं दोनों का क्या कहना है अपनी पार्टियों के बारे में। जी साहब, क्या नाम हुआ अपना?
बद्री नारायण।
बद्री नारायण जी क्या करते हैं?
मैं कॉन्ट्रैक्टर का काम करता हूँ।
कॉन्ट्रैक्टर का काम करते हैं। अच्छा, राजपूत हैं आप?
ब्राह्मण है।
ब्राह्मण हैं आप। जी बताइए, चुनाव आ रहा है, कहाँ जा रहे हैं इस बार?
हम तो bjp के हैं।
आप bjp के ही हैं?
बिल्कुल।
क्यों हैं bjp के वैसे?
अब शुरू से bjp है और bjp में ही फूल ही अच्छा है।
आप बताइए साहब आप।
हम बता रहे हैं आपको कि देखो, भारतीय जनता पार्टी के साथ में हम क्यों हैं। जिस पार्टी ने इस देश को डिजिटल इंडिया के नाम से पहचान दी, जिस पार्टी ने इस देश को पूरे विश्व पटल पर रखा और माननीय नरेंद्र मोदी जी ने आज पूरे विश्व में,
डिजिटल इंडिया तो 2G 3G तो पहले से ही आने लग गया था ना।
अरे वो सब घोटाले में चला गया। ये कांग्रेस की सरकार ने, हाँ तो 2G spectrum के नाम से कितना घोटाला हुआ है वो आप खुद समझते हैं इस बात को।
तो 2G 3G तो मतलब मैं कह रहा हूँ कि पहले ही आ गया था ना डिजिटल मैं, हाँ, लेकिन 3G वगैरह तो तब से ही आ चुका था ना, डिजिटल इंडिया तो पहले आ चुका था।
हाँ, वो आ चुका था, लेकिन जब से नरेंद्र मोदी की सरकार बनी है संपूर्ण विश्व नरेंद्र मोदी की नेतृत्व को तलाश रहा है।
अब आप ये कह रहे हैं कि भाई विश्व स्तर पर हमें पहचान मिली है ना, वो आप कैसे कह रहे हैं, मतलब किस आधार पर? क्या इंडियंस को कहीं वीज़ा मिलना आसान हो गया है किसी मुल्क में, नौकरी मिलना आसान हुआ है, कहाँ हुआ है बताइए?
बता देंगे। जिस मुल्क के एक मुख्यमंत्री को एक सबसे बड़े विश्व का धनी देश वीजा देने से मना कर रहा था, आज वही धनी देश कारपेट बिछा करके खड़ा है, आइए मोदी जी आपका स्वागत है।
तो डिप्लोमेटिक वो होता है।
आप वीजा देने की बात कर रहे हैं ना?
नहीं, मैं तो आप प्रधानमंत्री जी की बात करें, प्रधानमंत्री जी को तो देना पड़ेगा, वो तो मनमोहन सिंह जी के लिए भी वही लाल कालीन बिछाई गई थी।
हाँ, वो ताकत है इस देश की जनता की, इस देश की जनता की एक वोट ने,
आप भाषण दे रहे हैं, आप तर्क नहीं दे रहे हैं।
आप तर्क की बात कर रहा हूँ ना, जनता के एक वोट ने हमारे देश को इतना ताकतवर बना दिया है कि संपूर्ण विश्व को हमारे देश के सामने सलाम करना पड़ता है।
हाँ हाँ, अब मैं वही तो पूछ रहा हूँ कि आप जो सलाम की बात कर रहे हैं, क्या हुआ है? क्योंकि अचानक कनाडा से तो हमारे वीज़े कैंसिल हो गए थे कई जगह। कौन से देश में ऐसा कोई बहुत बड़ा फ़र्क पड़ा है हिंदुस्तानियों के लिए कि भाई हमको यहाँ वीज़ा मिलना आसान हो गया या ऑन अराइवल वीज़ा हो गया?
एक छोटा सा एग्जांपल दे देता हूँ।
हाँ जी, दीजिए।
भारत हमारा इतना ताकतवर है कि भारत के एक आंख के रंग ने अभी कहना वहाँ पे जो युद्ध चल रहा था, ये जो अभी इसका यूक्रेन का और रूस का, उस समय हमारे भारतीय छात्र उस युद्ध में फंस गए थे, लेकिन भारत के प्रधानमंत्री ने जब उसको बोला कि हमारे इंडियन स्टूडेंट के साथ में कुछ भी नहीं होना चाहिए, अब विपक्षी देश जो इस देश का दुश्मन देश कहा जाता है पाकिस्तान, वो भी तिरंगा लेके खड़ा होता है।
यूक्रेन का। तो ये जो बोल रहे हैं वॉर रुकवा दी पापा जी, इसका बहुत प्रचार भी हुआ, जिसका बहुत मजाक भी उड़ा। जितने भी छात्र यूक्रेन से आए थे उन सब के इंटरव्यूज़ आए, परेशान थे, कह रहे थे कोई मदद नहीं मिली, कुछ ऐसा नहीं हुआ कि वॉर रुकी, अपने दम पर उनको वहाँ तक एयरफील्ड तक आना पड़ा था। बहुत सारी ऐसी रिपोर्ट्स आई हैं, कोई वॉर नहीं रुकी थी।
देखिए, जीवन में जो कुछ करना होता है वो अपने दम पे ही करना होता है। जीवन पे जो कुछ करना होता है अपने दम पे करना होता है, लेकिन सरकार से उम्मीद होती है कि वो हमारी मदद करे। आप
आपने कहा अपने ही दम पर करना है, तो वॉर रुकवाने का श्रेय क्यों दे रहे हैं जब नहीं हुआ वॉर नहीं रुकी?
वो तो अगर वॉर के अंदर हमारे भारत के स्टूडेंट अगर फंस गए हैं तो रुकवाने के लिए अगर साहस किया है तो हमारे प्रधानमंत्री मोदी ने किया है।
अच्छा, तो रुकी तो नहीं थी वॉर।
रुक गई थी, हमारे स्टूडेंट ले आए बाहर आ गए,
अच्छा चलिए हम,
हिंसा क्यों नहीं रुकी फिर?
सुरक्षित आ गए।
हाँ,
मणिपुर की हिंसा क्यों नहीं रुकी?
आप हम उदयपुर की यहाँ, आप यहाँ पे उत्तर प्रदेश में है, मणिपुर की हिंसा रोक दी गई है, बता दो अभी है तो बता दो।
मणिपुर की हिंसा क्यों नहीं रुक पाई?
अब देश के अंदर जो गद्दार बैठे हैं, देश के अंदर जो गद्दार बैठे हैं
रिपोलिंग दोबारा करनी पड़ी भैया, रिपोलिंग करनी पड़ी है दोबारा, रिपोलिंग वहां पर पोल।
प्लीज
उनसे लड़ना आप और हम सब की बात है,
तर्क करिए, भाषण मत दीजिए,
मणिपुर
ठीक है।
तर्क करिए, तर्क करिए।
अब मेरी बात सुनिए, अब हम उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं।
तर्क करिए। हाँ हाँ,
उत्तर प्रदेश भ्रष्टाचार और जैसे गुंडा राज में कहा जाता था, बिल्कुल है, तो
मणिपुर देश का हिस्सा है, मणिपुर देश का हिस्सा है, वो देश से बाहर नहीं है।
तो आप उसको गद्दार क्यों बोल रहे हैं?
उसको लेके चल रहे हैं। देखो देश के अंदर, देखो उत्तर प्रदेश बहुत बड़ा राज्य है और उत्तर प्रदेश इतना डेवलप हो चुका है।
तो मणिपुर का तो कुछ बताइए ना, ये मणिपुर का पूछ रहे हैं।
ये बदायूं, मैं बदायूं की बात कर रहा हूँ, मैं बदायूं लोकसभा क्षेत्र मणिपुर
आप मणिपुर पर आइए ना, आइए।
अच्छा चलिए,
का शांत हो गया है, मणिपुर को कवर कर लिया है। अब हिंसा
अभी अभी तो चुनाव में हिंसा हुई है।
हाथरस का कांड भूल गए, हाथरस का कांड,
अभी हिंसा अभी एक मिनट
इधर इधर
हाथरस हाथरस दलित लड़की के साथ जला दी गई।
अभी देखो, अभी हिंसा है।
हाँ
dalit, अरे भाई साहब dalit लड़की, एक minute please sir, silent please.
अपने सुनो sir,
Hathras की dalit लड़की वाल्मीकि समाज की थी, उसे जला दिया गया। अपर कास्ट के लोगों ने उसकी लाश भी नहीं मिली। उसके बाद माँ बाप भटकते रहे। तो तुम्हारी सरकार ने क्या किया?
देखिए इनका कहना, इनका दर्द जो है, इनका दर्द बिल्कुल वाजिब है।
क्या
इस प्रकार की घटनाएं की हम भी घोर निंदा करते हैं, ठीक है।
निंदा करने से क्या हमें हक
एक आप
अब सरकार
चाहिए?
बोलने दीजिए।
इस प्रकार की घटनाओं का हर जो मानव है वो घोर निंदा करता है, ऐसी घटनाएं नहीं होनी चाहिए। इसको लेकर के सरकार को कड़े कदम उठाने चाहिए और अपराधियों को बख्शा नहीं जाना चाहिए।
लेकिन क्या उठाए गए थे कड़े कदम? बात तो ये है ना, क्योंकि शव तो उनका रातों रात जला दिया गया, बिना माँ बाप को भी नहीं मिला वो तो।
इसके लिए सरकार बिल्कुल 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 ये बहुत बहुत ही दर्दनाक घटना हुई है जो सहन करने लायक नहीं है, लेकिन सरकार ने अपराधियों को बख्शा नहीं है, अपराधियों को गिरफ्तार भी किया है।
हाँ,
BJP में जाके साफ हो जाते हैं बस।
इसमें देखो, ये आपका एक सोचने का विचार है, ये सोचने का विचार है।
एक एक करके, एक एक करके। अच्छा, इन्होंने बात रखी, अब इनको रखने दो।
और सरकार
हाँ
ने इस पर कड़े कदम उठाए हैं, अपराधियों को गिरफ्तार भी किया है और उनको कठोर सजा मिले, ये सरकार से हम उम्मीद करते हैं।
ठीक ठीक। अब आप बताइए।
सर ये बताइए, निंदा करने से काम चलेगा? किसी की बेटी चली गई या तुम्हारा प्रशासन क्या कर रहा था, कप्तान क्या कर रहा था, डीएम क्या कर रहा था, प्रमुख सचिव क्या कर रहा था, डीजीपी क्या घात छोड़ रहा था?
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है आपका कहना। इनकी बात को हम समर्थन करते हैं। अगर प्रशासन की वजह से इनको जनता को कोई समर्थन नहीं मिलता है या मदद नहीं मिलती है तो ये सरकार को हम कहना चाहेंगे।
अच्छा, अब आपका नाम क्या हुआ?
अमृत पंचारिया, हम बदायूं लोकसभा क्षेत्र से, और बदायूं की भी मैं बात करना चाहता हूँ।
अमृत जी। अमृत जी, मेरे को एक चीज़ बताइए। अब मैं बदायूं की बात कर रहा हूँ क्योंकि हम तो बहुत घूम रहे हैं बदायूं में, ठीक है।
जी जी बिल्कुल।
पिछले दिनों एक एक किसान, मैं आपको सच बता रहा हूँ भाई साहब, मुजफ्फरनगर सहारनपुर से लेकर यहाँ बदायूं तक आ गए हैं। <clears throat> बीजार को लेकर किसान इतना परेशान है, हर जगह इतना परेशान है। बताइए आपकी सरकार क्या कर रही है उसके बारे में?
देखिए, सरकार अभी जो भ्रष्टाचार और गुंडा राज को ख़त्म करने के जो कदम उठा रही है वो एक प्रशंसनीय है, वो प्रशंसनीय है, ठीक है। और जो यूपी में जिस प्रकार से गुंडा राज था उसको धीरे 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 ख़त्म किया जा रहा है और भ्रष्टाचार को भी ख़त्म किया जा रहा है।
बीजार खुला जो आवारा पशु जो खेतों में है,
आवारा पशु है, उसके लिए हमने योगी सरकार को पहले भी हमने बताया था, हमारी पार्टी की तरफ से बताया था, उनके लिए विशेष कानून बनाए जा रहे हैं। और जो आवारा पशु घूम रहे हैं उनको एक सरकारी तंत्र के अंदर, चाहे वो सरकारी गौशाला हो चाहे वो सरकारी व्यवस्था हो, उसके अनुसार उन आवारा पशुओं को अलग से रखा जाए ताकि
7 साल हो गए बने नहीं अभी तक।
देखो ये धीरे धीरे 70 साल की बीमारी 7 साल में ठीक नहीं होती है।
नहीं, लेकिन आवारा पशु तो पिछले 7 साल की बीमारी है।
70 उनको ठीक करने में समय लगता है, समय लगता है।
नहीं नहीं, बट आवारा पशु तो पिछले 7 साल की ही बीमारी है ना साहब।
7 साल की आवारा पशुओं को पहले तो आने भी नहीं दिया जाता, पहले ही काट दिया जाता था, ठीक है। अब वो काटने वाली समस्या नहीं है, आवारा हो रहे हैं तो उनको ठीक करने में समय लगेगा, बहुत जल्द ठीक होगा।
चलिए अब आप बताइए, इन्होंने 3 चीज़ें बोली हैं।
चाय बना दूं आपके लिए?
कानून व्यवस्था, अरे भाई साहब एक सेकंड, अब इस कानून व्यवस्था बोली इन्होंने, भ्रष्टाचार बोला और बोला आवारा पशु।
आवारा पशु।
चलिए वो तो सबने बोल दिया आवारा पशु।
इसमें मैं आपको डेबिट करना चाहता हूँ।
हाँ।
आप बताइए जो बीट के जो मांस सप्लाई है वो किनके लाइसेंस है? 17 लाइसेंस है, उसमें मात्र एक मुसलमान का और जैन सबसे बड़ा सप्लाई है, 16 तुम्हारे ब्राह्मण ठाकुर बनियों के। एक मिनट,
तो सबसे बड़ी जो कटान की कंपनियां हैं घास कटान की, वो हिंदुओं की ही हैं।
वो इनकी हैं, इन्हीं की हैं, हिंदुओं की भी नहीं है, जैन की है सबसे बड़ी। तीसरी बात ये बताइए, जहाँ भ्रष्टाचार की बात आती है, इलेक्ट्रल बाउंड किसने दिए? प्रेशर में वैक्सीन आपने लगवाई, वैक्सीन से हार्ट अटैक का सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया, माना आपने कितना लिया चंदा बताइए? इतने लोगों में खोल के बताइए कितना इलेक्ट्रल बाउंड खरीदा।
देखिए देखिए,
इंटरनेशनल बात करिए, नेशनल बात करिए, कितना पैसा लिया वो इनको सामने मुंह अपना खोलिए।
हाँ नेशनल पे आता हूँ मैं। देखिए, राजनीतिक पार्टियां हमेशा सहयोग से चलती है, अगर कोई सहयोग करता है तो उससे कोई बड़ी बात नहीं है।
नहीं तो आप पहले हमको ऐसे जांच कराओगे, उसके बाद बॉन्ड खरीदवाओगे, ईडी से जांच कराओगे, उसके बाद बॉन्ड खरीदवाओगे।
रही बात वैक्सीन की, सुनो, रही बात वैक्सीन की, अगर 10 लाख पे एक अगर बीमार खराब हो जाता है,
अच्छा, एक चीज़ बताइए, भ्रष्टाचार पर मैं एक चीज़ आपसे पूछूंगा। इलेक्टोरल बॉन्ड तो क्योंकि ये भी कहा गया है, ये तो सुप्रीम कोर्ट की लताड़ पड़ी, नहीं तो ये था कि कौन किसको पैसा दे रहा है इसका कोई सूची नहीं होगी, ये तो कानून था इलेक्टोरल बॉन्ड का। लेकिन आप मुझे ये बताइए, भ्रष्टाचार पर मेरा भी एक सवाल है, क्योंकि आप सरकार में हैं, अगर आप सरकार में नहीं होते, ये लोग सरकार में होते तो मैं इनसे ज़्यादा कड़े सवाल पूछता। मुझे लगता है मीडिया का काम है जो सत्ता में है उनसे सवाल पूछने का। अजीत पवार को भाजपा के ही नेताओं ने कहा था भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, ये हैं वो हैं, छगन भुजबल जी के लिए भी कहा, कई लोगों के लिए कहा। अचानक वो इधर से उधर चले जाते हैं तो सारा भ्रष्टाचार कहाँ चला जाता है? उन पर केसेस क्यों हट रहे हैं फिर?
देखिए जो आप कह रहे हो ना कि भाई इधर के उधर चले जाते हैं, ये तो अपनी अपनी भावनाएं होती हैं। किसी पार्टी में आकर के वो अगर भ्रष्टाचार किया हुआ अब ईमानदारी से करना चाहता है, अपना आप को सुधारना चाहता है, जिसका स्वागत है। और
तो उसका केस क्यों हट रहे हैं पुराने वाले?
केस
सीबीआई के तो सारे केस हट गए हैं पुराने वाले।
हट नहीं रहा है।
काम करना सही चाहता है तो आगे सही करे, मगर अभी का तो जो पीछे का है वो तो उस पर तो एक्शन हो।
देखिए केस,
आगे तो भी ईमानदार है, पीछे तो वो गुनहगार था।
सुनो, वो ईमानदार
अगर आपका कहना यह है पीछे वो गुनहगार था, इसके मतलब वो पीछे भ्रष्टाचार थे।
आदमी ईमानदार होता है। देखिए सुनो, वो आदमी ईमानदार होता है, आदमी के ईमानदार होने की वजह दिखनी चाहिए,
भाई साहब ये एक पंडित जी कोर्ट का सुनिए, आप सुनिए
ठीक है,
तो यहाँ आकर के ईमानदारी दिखा रहे हैं वो, तो इसका
एक मिनट,
नहीं,
स्वागत करना
अरे एक मिनट,
पहले उससे पहले कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है? जो पहले वाले कानून, जो पहले
कार्रवाई करने वाले भ्रष्टाचारी खुद हैं, कौन करेगा कार्रवाई?
आप कह रहे हो कानून कार्रवाई करने वाले खुद भ्रष्ट है, कौन करेगा कार्रवाई? इसका मतलब जो केजरीवाल को जो जेल में डाला है, ये आप कह रहे हैं भ्रष्टाचारी लोगों ने उनको जेल में डाला, गलत डाला, आप ये कह रहे हैं।
नहीं देखो, जिस समय की मैं बात कर, आप कह रहे हो ना bjp में आ रहे हैं, अगर केजरीवाल ने भ्रष्टाचार किया है तो उसको भुगतना पड़ेगा, और उसने भ्रष्टाचार किया है, दिल्ली की जनता को मूर्ख बनाया है, फ्री की लालच देकर के वो सत्ता पे आया है, ये गलत है। ये फ्री में नहीं होना चाहिए।
नहीं, फ्री तो देखिए,
राशन देखो
ये राशन आप फ्री में दे रहे हो, ये जो राशन फ्री में दे रहे हो ये क्या है?
फ्री तो आप भी दे रहे हैं,
देखो, राशन खाने की वस्तु है, देखो लाइट पानी बिजली वगैरह
तो बिजली भी तो बहुत जरूरत होती है सर।
बिजली बहुत जरूरत है, यो
जरूरत होती आप मजदूरी करो, कमाओ, खाओ, ये तो एक सहयोग है।
तो फिर वो तो राशन के लिए भी कहा जा सकता है,
तो मजदूरी कर रहे हैं, राशन में भी
ये
वो तो टॉयलेट के लिए भी कहा जा सकता
कमाते हैं।
5 किलो राशन हमने
है,
अच्छा, 5 किलो राशन की कीमत कितनी हुई?
वो केवल कोविड की वजह से दिया था।
5 किलो राशन की कीमत कितनी हुई?
तो
सुनो, वो केवल
आप
अभी भी क्यों चल रहा है?
वो जनता की मांग है, ठीक है, कोविड की वजह से
हाँ, तो फिर बिजली भी जनता की मांग है साहब।
इन्हें नहीं पता है, आपको नहीं पता।
मांग क्यों है, देना नहीं चाहिए।
भारतीय खाद्य अधिनियम कांग्रेस के ज़माने में पास हुआ था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था तुम्हारे लिए कोई भीख नहीं मांग रहा है भाजपा से, कोई देश के अंदर भूखा ना मरे, इसलिए भारतीय खाद्य अधिनियम एक्ट 1956 उससे मिला था फूड सिक्योरिटी से।
फूड सिक्योरिटी एक्ट।
आपसे भीख नहीं मांग रहा है सत्ता से कोई।
अच्छा चलिए, हाँ
लाओ सर, चाय
उसका चलिए अब एक सेकंड, एक सेकंड। ये भावना हिंदुस्तान के लोकतंत्र की भावना है।
ये हमारी परिभाषा है, हमारी संस्कृति है, ये हमारी संस्कृति है।
हाँ बहुत अच्छा, ये भावना बहुत ज़रूरी है हिंदुस्तान के लोकतंत्र के लिए कि अगर आप सरकार का विरोध करें या साथ हो, लेकिन फिर भी ये मत हैं, उसके बावजूद भी आप में दोस्ती हो सकती है। दूसरी चीज़ कि अगर आप सरकार का विरोध करें, इसका मतलब ये नहीं कि आप देशद्रोही हो गए हैं, बल्कि जो असली देशभक्त कहीं ना कहीं होता है, देश प्रेमी, उसकी जिम्मेदारी होती है, सिर्फ अधिकार नहीं बट जिम्मेदारी भी होती है कि सरकार के गलत कामों पर वो सवाल उठाए। ये भावना उम्मीद है आगे भी बनी रहेगी। जो अभी हमने देखा, इतनी बड़ी डिबेट के बाद भी हाथ मिले गए, गले मिले, यही लोकतंत्र का कहीं ना कहीं मूल है। जुड़े रहें CCA के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।